दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए मलयालम इंडस्ट्री का एक बेहतरीन Crime Suspense Thriller movie लेके आ गया हूँ। इस मूवी में हम देखेंगे कि एक एक्स आर्मी ऑफिसर का लाइसेंस्ड गन खो जाता है और आगे चल के इसी गन के कारण एक बहुत ही बड़ा कांड हो जाता है। दोस्तों, शुरुआत में आपको ये मूवी थोड़ा सा बोरिंग लग सकता है, पर आप पेशेंस के साथ इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि अंत में आपको जो क्लाइमैक्स देखने को मिलेगा वो आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलो यार, बिना टाइम बर्बाद करते हुए साथ में मिलके इस मूवी को देखते हैं। मूवी की शुरुआत में हम केरल के एक इको फ्रेंडली विलेज को देखते हैं, जहाँ पे चारों तरफ जंगल ही जंगल होता है। दरअसल यहाँ पे कुछ ही दिनों के बाद इलेक्शन होना है, तो हम देखते हैं जिन्होंने भी खुद की प्रोटेक्शन के लिए लाइसेंस्ड गन लिया था वो सब अपना अपना गन पुलिस स्टेशन में डिपॉजिट कर रहे होते हैं। दरअसल दोस्तों, सरकार के नियम के अनुसार जब भी इलेक्शन आता है, इलेक्शन से पहले उस एरिया के सभी लाइसेंस्ड गन होल्डर से गन वापस ले लिया जाता है और इलेक्शन के बाद उन्हें वापस दे दिया जाता है। तो एक पुलिस वाला नोटिस करता है कि सबने अपना गन स्टेशन में डिपॉजिट कर दिया है, बस अप्पू पिलाई नाम का एक एक्स आर्मी ऑफिसर अपना गन डिपॉजिट नहीं किया है। तो पुलिस उसे ये याद दिलाने के लिए कॉल करती है, पर वो कॉल नहीं उठाता है। फिर ये सीन यहीं पे कट हो जाता है और दूसरी तरफ हम देखते हैं अप्पू पिल्लाई का छोटा बेटा अजय अपर्णा के साथ कोर्ट मैरिज कर रहा होता है। अजय का बड़ा भाई बेंगलोर में IT sector में जॉब करता है। तभी अजय को पुलिस स्टेशन से कॉल आता है और वो कहते हैं, आज शाम तक आपके पापा का गन पुलिस स्टेशन में डिपॉजिट हो जाना चाहिए। पुलिस से ये सुनने के बाद अजय थोड़ा टेंशन में आ जाता है। वो अपने पापा को कॉल करके कहता है, पापा मुझे पुलिस स्टेशन से कॉल आया था, वो कह रहे थे आपने अभी तक गन पुलिस स्टेशन में डिपॉजिट नहीं किया है। तो अजय के पापा कहते हैं, मुझे मेरी गन मिल नहीं रही है, शायद वो खो गई है। ये सुनने के बाद अजय और टेंशन में आ जाता है। तब अजय का एक शिवदासन नाम का कांस्टेबल दोस्त उसे संभालता है। वो कहता है, अरे तुम टेंशन मत लो, गन घर पे ही कहीं पे होगा, वो मिल जाएगा, फिलहाल तुम अपनी शादी पे फोकस करो। फिर अजय मैरिज खत्म करके अपर्णा के साथ जब घर पहुंचता है तो वो देखता है घर में पुलिस आई हुई है। दरअसल उसी बंदूक के सिलसिले में बात करने के लिए पुलिस यहाँ पे आई हुई है। तो पुलिस को भी यहाँ पे आके पता चल जाता है कि अप्पू पिलाई का गन खो गया है और पुलिस को ये भी पता चल जाता है कि पिछले तीन साल से अप्पू पिलाई ने गन की लाइसेंस को रिन्यू नहीं किया है। फिर वो अजय को कहते हैं, देखो जल्द से जल्द उसे ढूंढने की कोशिश करो, वरना तुम्हारे पापा के ऊपर हमें एक्शन लेना पड़ेगा। फिर पुलिस यहाँ से चली जाती है।
अजय के पापा थोड़ा गुस्सैल मिजाज के होते हैं, वो छोटी छोटी बात पे गुस्सा हो जाते हैं, पर अजय अपने पापा का बहुत रेस्पेक्ट करता है, वो अपने पापा का हर बात मानता है। फिर अगले दिन सुबह अपर्णा दीवार पे लगी हुई कुछ फोटोज को देखती है। अपर्णा को तो ये पहले से ही पता था, पर एज एन ऑडियंस हमें ये अभी पता चलता है कि अपर्णा के साथ अजय की ये दूसरी शादी है। अजय की पहली पत्नी मर चुकी है और बेटा अभिलाष तीन साल से मिसिंग है। पुलिस आज तक उसे ढूंढ रही है। दरअसल अजय की पहली पत्नी को कैंसर था, तो उसकी ट्रीटमेंट के लिए उसे बीच बीच में अस्पताल जाना होता था। तो ऐसे ही एक दिन अभिलाष को अपने दादा के साथ घर पे छोड़ के वो दोनों अस्पताल गए थे और उसी दिन अभिलाष अचानक से कहीं चला गया और आज तक नहीं मिला है। फिर अगले दिन अपर्णा की नज़र पेड़ पे लटका हुआ एक रेडियो के ऊपर पड़ती है। वो ये देख के सोच में पड़ जाती है कि आखिरकार रेडियो वहाँ पे पहुँचा कैसे। तो अजय उसे कहता है ये बंदरों का काम है, वो सिर्फ इसे नहीं अभिलाष के बहुत सारे खिलौने भी ले गए हैं। यहाँ पे बंदरों का आना जाना लगा रहता है। तो अजय से ये सुनने के बाद अपर्णा के दिमाग में एक बात आती है, कहीं ऐसा तो नहीं कि पापा ने गन को अलमारी से बाहर निकाल के कहीं पे रख दिया होगा और वापस अलमारी में रखना भूल गए होंगे और बाद में वो गन किसी एक बंदर के हाथ लग गया होगा। तो अजय कहता है पापा को भी ऐसा ही लगता है, इसलिए वो कल कुछ लोगों को बुलाए हैं जो पेड़ पे चढ़ के ये चेक करेंगे कि कहीं गन पेड़ पे तो नहीं है। तो अगले दिन घर के आसपास के सभी पेड़ को अच्छे से चेक करते हैं, पर वो गन उन्हें कहीं भी नहीं मिलता है। फिर अगले दिन हम देखते हैं अजय के पापा सदानंद नाम का एक आदमी से मिलने जाते हैं। उनके बीच में क्या बातचीत होती है ये हमें दिखाया नहीं जाता है। ये सदानंद कौन है ये हमें आगे पता चलेगा। दोस्तों अजय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जॉब करता है, पर वो फील्ड वर्क नहीं ऑफिस का काम करता है। तो एक दिन जब वो ऑफिस में होता है तब उसे पता चलता है कि पासी के जंगल में फायरिंग हुआ है। दरअसल कुछ लफंगे जिनके पास इलीगल बंदूक है वो प्रैक्टिस के लिए जंगल में आते हैं। तो पुलिस उस जगह पे पहुंचने से पहले ही वो लोग वहां से भाग चुके होते हैं, पर पुलिस को उस जगह से एक भी बुलेट की खाली सेल नहीं मिलता है। पर जिस बोर्ड पे गोली चलाई गई है वहां पे गड्ढे हो गए होते हैं। तो एक्सपर्ट की टीम उन गड्ढों को देख के ये बताती है ये गोली किसी पिस्तौल या फिर रिवॉल्वर से चलाई गई है। ये सब देख के अजय थोड़ा टेंशन में आ जाता है। वो सोचता है अगर वो खोया हुआ गन किसी गलत आदमी के हाथ लग जाता है तो वो उसके साथ कुछ भी कर सकता है।
फिर रात को हम देखते हैं अप्पू पिल्लाई घर से थोड़ी दूर जंगल में कुछ पेपर्स को जला रहा होता है। तो अचानक से अपर्णा की नजर वहां पे पड़ जाती है। वो देखती है कि जंगल में कुछ जल रहा होता है। फिर वो अजय को भी इसके बारे में बता देती है। अजय वहां पे जाके देखना चाहता है, पर अपर्णा उसे अकेले जाने नहीं देती है। वो कहती है, तुम्हारे साथ मैं भी चलूंगी। पर क्योंकि चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था तो अपर्णा टॉर्च लाने के लिए घर के अंदर चली जाती है। पर जब वो टॉर्च लेके आती है तब अचानक से बहुत जोर से बारिश होने लगती है। फिर ये दोनों जा नहीं पाते हैं। अगले दिन अजय कांस्टेबल शिवदासन को बुलाता है और उसे उस जगह पे ले जाता है जहाँ पे कल आग जल रही थी। तो शिवदासन देखता है यहाँ पे जो भी जलाया गया था वो पूरी तरीके से जल चुका है। शिवदासन ये नोटिस करता है कि जिस जगह पे ये आग जलाया गया है उस एरिया के आसपास कोई भी घास नहीं है और इस जगह की मिट्टी भी काली पड़ चुकी है। इसका मतलब यहाँ पे पहले भी कई बार कुछ ना कुछ जलाया गया है। फिर शिवदासन कहता है, ये जगह किसकी है? तो अजय कहता है, ये हमारी जगह थी, पर दो साल पहले पापा ने इसे किसी को बेच दिया है। यहाँ पे हम एक चीज नोटिस करते हैं कि अजय के पापा ऐसे रिएक्ट करते हैं जैसे कि उन्हें पता ही नहीं है कि ये आग किसने जलाया है। फिर शिवदासन यहाँ से जाने लगता है, पर जाने से पहले वो अजय को कहता है, तुम अपने पापा को समझाओ, वो सदानंद से मिलना बंद कर दें। वो बीच बीच में सदानंद से मिलने जाते हैं और तुम्हें तो पता ही होगा उसी के एरिया के पास फायरिंग हुआ था। ज्यादातर लोग इसे लेके सदानंद के ऊपर शक कर रहे हैं। फिर हम देखते हैं अपर्णा अजय से सदानंद के बारे में पूछती है तो वो बताता है, सदानंद पहले एक नक्सली था, पर पिछले 40 साल से वो सब बुरे काम छोड़ चुका है और अब वो जंगल में पहरा देता है ताकि कोई बदमाश यहाँ पे आके बंदूक चलाने की प्रैक्टिस ना कर सके। फिर अजय कहता है, देखो पापा जो भी करते हैं बहुत सोच समझ के करते हैं, तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो। तभी हम देखते हैं शिवदासन वापस अजय से मिलने आता है और वो कहता है, अभी अभी खबर मिली है कि शहर के एक अस्पताल में हमें एक अज्ञात बच्चे की लाश मिली है। उसका डिस्क्रिप्शन अभिलाष के साथ मैच हो रहा है, प्लीज तुम एक बार चल के उसे देख लो। फिर अजय डरते हुए अस्पताल के लिए निकल पड़ता है। वो मन ही मन ये सोच रहा होता है कि भगवान करे ये बच्चा अभिलाष ना हो, और ऐसा ही होता है, वो बच्चा अभिलाष नहीं होता है, वो कोई और ही था। फिर अजय थोड़ा रिलैक्स्ड फील करता है। फिर वो वापस घर आ जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं अजय के पापा भी किसी काम से अस्पताल गए हुए होते हैं, पर जब वो अस्पताल से वापस आ रहे थे तब उनकी गाड़ी अचानक से खराब हो जाती है।
तब वो अजय को कॉल करके इसके बारे में बता देते हैं। फिर अजय और अपर्णा तुरंत वहां के लिए निकल जाते हैं। थोड़ी देर बाद ये दोनों वहां पे पहुंच जाते हैं। फिर अजय जब उसके पापा की गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करता है तो वो तुरंत से स्टार्ट हो जाता है। अजय को ये बात थोड़ा अजीब लगता है। फिर ये तीनों वापस घर आ जाते हैं। अगले दिन अपर्णा अजय को एक बात बताती है कि शायद पापा जी को भूलने की बीमारी है, क्योंकि कुछ दिन पहले एक महिला सर्वे करने के लिए आई थी। तब पापा जी घर पे थे तो वो उन्हें पूछती है कि आपके घर में कौन कौन रहते हैं, मुझे उनका नाम बताइए। तो पापा जी ने सिर्फ उनका और तुम्हारा नाम बताया, पर मेरा नाम नहीं बताया। उल्टा मुझे कुछ अजीब सा आवाज दे के बुलाया। फिर मैंने खुद अपना नाम उस महिला को बताया। पापा जी तो मुझे नाम से बुला सकते थे या फिर मेरा नाम उस महिला को बता सकते थे। उल्टा उन्हें देख के तो ऐसा लग रहा था जैसे कि शायद उन्हें मेरा नाम याद ही नहीं था। और फिर कल का ही इंसिडेंट देख लो, तुमने जैसे ही कार स्टार्ट किया वो स्टार्ट हो गया। शायद घर आते वक्त पापा रास्ता भूल गए होंगे और इसीलिए उन्होंने तुम्हें कॉल करके वहां पे बुलाया। और अभी थोड़ी देर पहले मैं पापा जी के कमरे में गई थी उनके फोन चेक करने। मैंने देखा उनके फोन में 10 से भी कम लोगों का नंबर सेव है और सभी लोगों के नाम के साथ साथ उस व्यक्ति का डिटेल्स भी ब्रैकेट में लिखा हुआ है। फिर अपर्णा कहती है, देखो अजय, तुम मुझे गलत मत समझना, पर शायद पापा चीजों को भूल रहे हैं, पर वो किसी को इसके बारे में बता नहीं रहे हैं। मुझे लगता है उन्हें इलाज की सख्त जरूरत है। तो अजय बताता है कि आज तुमने जो नोटिस किया, तीन साल पहले अभिलाष ने भी यही सेम चीज नोटिस किया था। उसने देखा कि पापा अचानक से कहीं खो जाते थे और एक ही काम को बार बार करते थे। फिर मैंने जब पापा से इसके बारे में बात किया तो वो बहुत गुस्सा हो गए। फिर आगे से कभी भी इस टॉपिक को लेके पापा के साथ मेरी बात नहीं हुई है, पर मैंने पापा के एक आर्मी वाले दोस्त से ये चीज शेयर किया था। तो वो ऐसे ही एक दिन घर आ जाते हैं और पापा के साथ थोड़ा बातचीत करते हैं और फिर चले जाते हैं। दरअसल वो बातचीत के बहाने ये ऑब्जर्व कर रहे होते हैं कि इसे कितना याद है और कितना भूल चुका है। फिर वो बताते हैं कि तुम्हारे पापा का मामला बहुत सीरियस है, तुम्हें पता है तुम्हारे पापा को आर्मी से क्यों निकाला गया था? ये सुन के अजय चौंक जाता है। दरअसल उसे ये पता ही नहीं था कि उसके पापा को आर्मी से निकाल दिया गया है। उसे लगता था कि उन्होंने खुद ही रिटायरमेंट लिया था। फिर वो बताते हैं, दरअसल तुम्हारे पापा ने अपना सर्विस रिवॉल्वर खो दिया था, पर ये बात उन्हें पता था कि उनका रिवॉल्वर खो गया है, पर उन्होंने सीनियर को इसके बारे में बताया नहीं था।
जब सीनियर को इसके बारे में पता चलता है, वो तुम्हारे पापा के ऊपर बहुत गुस्सा होते हैं और तुम्हारे पापा का फुल मेडिकल चेकअप किया जाता है कि आखिर कोई आर्मी ऑफिसर इतना लापरवाह कैसे हो सकता है। और फिर तुम्हारे पापा का रिवॉल्वर सीनियर को उनके वॉशिंग मशीन से मिलता है। फिर मेडिकल रिपोर्ट भी आ जाता है। रिपोर्ट के अनुसार तुम्हारे पापा का दिमागी हालत ठीक नहीं था। फिर तुरंत तुम्हारे पापा को आर्मी से निकाल दिया जाता है। पर क्योंकि तुम्हारे पापा का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा था, उसे देखते हुए इस बात को सीक्रेट रखा जाता है। देखो, वो पिछले 16 साल से इस बीमारी के साथ जी रहे हैं। दरअसल वो नहीं चाहते हैं कि ये बात किसी को पता चले और लोग उन्हें जज करें। उन्हें लगता है अगर लोगों को इनकी बीमारी के बारे में पता चल जाएगा तो वो सब इनका मजाक उड़ाएंगे। फिर अजय अपर्णा को बताता है कि पापा दरअसल हर इम्पोर्टेंट चीज को नोट करके रखते हैं ताकि वो उसे भूल ना जाएं। फिर अगले दिन हम देखते हैं अजय के पापा वापस सदानंद से मिलने जाते हैं। इस बार भी उनके बीच में क्या बातचीत होता है ये हमें दिखाया नहीं जाता है। फिर उसी दिन अजय के घर के पास जो जगह है, जो दो साल पहले अप्पू पिल्लाई का था, वहाँ का मालिक वहाँ पे दीवार बनाने के लिए गड्ढा खुदवा रहा था। तभी वर्कर्स को जमीन के अंदर से एक छोटे बच्चे की कंकाल मिलता है। फिर वो लोग पुलिस को इन्फॉर्म कर देते हैं। जब इसके बारे में अजय को पता चलता है, उसे यह डर लगता है कि कहीं ये कंकाल उसके बेटे का ना हो। फिर पुलिस जब उस कंकाल का फोरेंसिक जांच करवाती है तो पता चलता है ये किसी इंसान का नहीं, बंदर का कंकाल होता है। पर साथ ही साथ पुलिस को ये भी पता चलता है कि बंदर को गोली मार के मारा गया है और इसकी मौत तीन साल पहले हुआ है। तो पुलिस का पूरा शक अप्पू पिल्लाई के ऊपर जाता है, क्योंकि तीन साल पहले ये जगह उसका था और उसके पास पिस्तौल भी था जो अभी कहीं खो गया है। हो सकता है इस बंदर को गोली उसी बंदूक से मारा गया हो। फिर अगले दिन हम देखते हैं अप्पू कुछ पेपर्स को ठीक उसी जगह पे जला रहा होता है जहां पे उस रात अपर्णा ने कुछ जलते हुए देखा था। तो अपर्णा अप्पू पिल्लाई को पेपर्स जलाते हुए देख लेती है। वो पेड़ के पीछे छुप जाती है। फिर जब वो चले जाते हैं, अपर्णा उस आग के पास जाती है और उसे बुझाने की कोशिश करती है। उसे लगता है कि जरूर इन्हें कुछ ऐसा पता है जो वो हमें बता नहीं रहे हैं और उल्टा सारे सबूतों को मिटा रहे हैं। पर इससे पहले कि अपर्णा आग को बुझा पाती, अप्पू पिल्लाई यहाँ पे वापस आ जाता है और वो अपर्णा को आग बुझाने से रोकता है। पर अपर्णा किसी भी तरीके से इस आग को बुझाना चाहती है। वो अपना हाथ उनसे छुड़ाना चाहती है पर वो छुड़ा नहीं पाती है। तभी अजय यहाँ पे भागते हुए आता है और अपने पापा के हाथ से अपर्णा को छुड़ा लेता है। फिर अपर्णा चिल्लाते हुए अजय से कहती है, तुम्हारे पापा हमसे कुछ छुपा रहे हैं, तुम मेरी बात पे यकीन करो, अभिलाष के बारे में जरूर इन्हें कुछ पता है। तभी हम देखते हैं अप्पू पिल्लाई अचानक से ये भूल जाता है कि वो यहाँ पे क्या कर रहा है। वो अजय और अपर्णा को ऊंची आवाज में बात करते हुए सुनता है और कहता है, देखो अगर तुम्हें झगड़ना ही है तो तुम घर के अंदर झगड़ो, यहाँ पे ये सब मत करो, लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे। अजय अपने पापा के ऐसे अचानक से बदलते हुए बिहेवियर को देख के शौक हो जाता है। अपर्णा अजय से कहती है, देखो मानती हूँ मैं अभिलाष से कभी मिली नहीं हूँ, पर फिर भी मुझे उसकी फिक्र है। पता नहीं क्यों पापा के ऐसी हालत को देख के मेरे दिमाग में कुछ अजीब सा ख्याल आ रहा है। हो सकता है अभिलाष के साथ क्या हुआ है ये तुम्हारे पापा को पता हो, पर उनके भूलने की बीमारी के वजह से शायद वो ये सब कुछ भूल चुके हैं। फिर ये सीन यहीं पे कट हो जाता है और हम देखते हैं दो wild life photographer police station में आते हैं और उनके द्वारा खींची हुई एक फोटो वो पुलिस को दिखाते हैं। इस फोटो में हम देखते हैं पेड़ पे बैठा हुआ एक बंदर के हाथ में एक पिस्तौल है। इस फोटो को देखने के बाद पुलिस को लगता है ये पिस्तौल अप्पू पिल्लाई का हो सकता है। फिर वो इस बात की पुष्टि करने के लिए अप्पू पिल्लाई को पुलिस स्टेशन में बुला के उसे वो फोटो दिखाते हैं। फोटो को अच्छे से देखने के बाद वो कंफर्म कर देता है कि ये पिस्तौल उसी का है। फिर पुलिस अप्पू पिल्लाई से उस बंदर की मर्डर के बारे में पूछती है, पर अप्पू पिल्लाई कोई भी जवाब नहीं देता है। फिर पुलिस अप्पू पिल्लाई से पूछती है, तुम बार बार उस सदानंद से मिलने क्यों जाते हो? पर अप्पू पिल्लाई इसका भी जवाब नहीं देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं शिवदासन अजय को कॉल करके ये बता देता है कि उसके पापा अभी पुलिस स्टेशन में हैं। दरअसल पुलिस सदानंद के साथ इनका कुछ तो लिंक जोड़ने की कोशिश कर रही है। तो एक काम करो, तुम अभी सदानंद के पास जाओ और उससे ये पता करो क्या तुम्हारे पापा किसी गलत एक्टिविटी में शामिल हैं। तो अजय और अपर्णा सदानंद से मिलने जाते हैं और उसे पूछते हैं, क्या आप और पापा कुछ गलत एक्टिविटी में शामिल हो? तो सदानंद मना कर देता है और वो कहता है, तीन साल पहले एक घटना हुआ था और तुम्हारे पापा उसी टॉपिक पे बात करने के लिए बीच बीच में यहाँ पे आते रहते हैं। दरअसल तीन साल पहले अचानक से एक दिन मैंने देखा तुम्हारे पापा अभिलाष को बहुत मार रहे थे और अभिलाष बेचारा जोर जोर से रो रहा था। फिर मैंने जब उन्हें पूछा कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि इस छोटे बच्चे को इतना मार रहे हो, तो तुम्हारे पापा ने कहा, तुम्हें पता भी है इस छोटे से बच्चे ने क्या किया है? इसने मेरे गन से इस बंदर को मार डाला है। इस गन को मैं अलमारी के अंदर लॉक करके रखता हूँ और बुलेट को भी अलग रखता हूँ। इस बदमाश ने अलमारी से गन और बुलेट को चुराया और फिर बुलेट को लोड भी किया और फिर इस बंदर को मार डाला। सदानंद से ये सुन के अजय चौंक जाता है। दरअसल अजय को इसके बारे में पता ही नहीं था। दरअसल हुआ कुछ यूं होगा, उस बीमारी के चलते अप्पू पिल्लाई इस घटना को पूरी तरीके से भूल गया होगा। फिर अजय और अपर्णा यहाँ से चले जाते हैं। फिर अपर्णा को वो घर पे छोड़ के वो पुलिस स्टेशन के लिए निकल जाता है।
फिर हम देखते हैं अपर्णा वापस उसी जगह पे जाता है जहाँ पे आज सुबह अप्पू पिल्लाई कुछ पेपर को जला रहा था, पर इस बार सब अच्छे से जला नहीं था, कुछ बच गया था। तो अपर्णा उन सबको एक डिब्बे में भर के घर ले आती है और अच्छे से उन सभी का जांच करती है। तभी उसे एक आधा जला हुआ नोटबुक मिलता है जहाँ पे लिखा था टू बुलेट्स मिसिंग। ये देख के एज एन ऑडियंस हमें भी शौक लगता है, क्योंकि हमें ये तो पता है कि एक गोली से अभिलाष ने बंदर को मारा था, पर ये दूसरी बुलेट का क्या चक्कर है, ये किसने और किस पे चलाया है। फिर दूसरी तरफ हम अजय को देखते हैं, वो पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है। फिर वो अपने पापा के एक पुराने दोस्त को कॉल करके इन सब के बारे में बता देता है। तो वो कहते हैं तुम टेंशन मत लो, मैं अभी वहाँ के लिए निकल रहा हूँ और जल्द से जल्द पहुँच जाऊंगा। फिर हम देखते हैं रात हो जाती है और अभी भी अप्पू पिल्लाई पुलिस स्टेशन में ही होता है। फिर हम देखते हैं अप्पू पिल्लाई का दोस्त पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है। फिर अजय और वो पुलिस स्टेशन के अंदर जाते हैं और पुलिस से बात करते हैं। वो पुलिस को अप्पू की मेडिकल रिपोर्ट दिखाते हैं। वो कहते हैं पिछले सोलह साल से अप्पू की दिमागी हालत ठीक नहीं है और इसी वजह से उसे आर्मी से भी निकाल दिया गया था। अब आप मुझे बताइए, क्या आप किसी को भी ऐसे ही गन के लिए लाइसेंस दे देते हैं? उस बंदे का कुछ मेडिकल चेकअप भी करवाते हैं या नहीं? अगर आप अप्पू पिल्लाई को अभी नहीं छोड़ोगे तो पुलिस की ही बदनामी होगी। लोग कहेंगे देखो पुलिस कैसे काम करती है, एक मेंटली अनस्टेबल आदमी को भी गन दे देती है। ये सब सुनने के बाद मजबूरन पुलिस को अप्पू को छोड़ना पड़ता है। फिर अप्पू पिल्लाई को अपने साथ लेके ये लोग घर के लिए निकल जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं अपर्णा की जासूसी अभी तक खत्म नहीं हुई है। वो फिर से अप्पू पिल्लाई के कमरे में जाती है। फिर वो अलमारी खोलती है और वहाँ पे भी तलाशी लेना शुरू कर देती है। दोस्तों यहाँ पे आता है एक बहुत ही बड़ा ट्विस्ट। अलमारी के अंदर एक सीक्रेट जगह पे अपर्णा को अप्पू पिल्लाई का गन मिल जाता है। मतलब ये गन कभी खोया ही नहीं था। शुरू से ही अप्पू पिल्लाई सबसे झूठ कह रहा था और वो बंदर के हाथ में जो गन था वो भी इसका नहीं था, पर उसने उसे अपना बताया। आखिरकार वो क्या बात है जो अप्पू इन सबसे छुपा रहा है। फिर हम देखते हैं अजय अपने पापा के साथ घर पहुंच जाता है। फिर अपर्णा अप्पू के दोस्त से ये पूछती है कि अगर पापा याद रखने के लिए सब कुछ लिख के रखते हैं तो फिर वो उन्हीं के द्वारा लिखे गए कुछ पेपर्स को जला क्यों देते हैं। तो अप्पू का दोस्त कहता है ये ठीक उसी तरह है जैसे हम व्हाट्सएप का चैट डिलीट करते हैं, जब हमें उसकी कोई जरूरत नहीं होती है तब हम उसे डिलीट कर देते हैं। ठीक उसी तरीके से अप्पू भी जिस बात को याद रखना नहीं चाहता है वो उसे जला देता है। फिर अप्पू का दोस्त यहाँ से चला जाता है। फिर हम देखते हैं अपर्णा वो गन अजय को दिखाती है और कहती है ये गन अलमारी के अंदर ही था, मुझे तो तुम्हारे पापा के ऊपर शुरू से ही शक था। ये सब सुनने के बाद भी अजय अभी भी अपर्णा के ऊपर गुस्सा करता है।
और कहता है, तुम मेरे पापा को जैसे सोच रहे हो वो ऐसे नहीं हैं। तुम जैसे अभिलाष के गायब होने के बाद पापा को दोषी समझ रहे हो, पापा को भी ऐसा ही लगता है। वो खुद के ऊपर शक करते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसने ही अभिलाष के साथ कुछ गलत किया हो, इसीलिए वो खुद ही इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देते हैं। वो उन हर जगहों पे जाते हैं जहाँ पे अभिलाष जाया करता था। वो खुद के भी सारे एक्टिविटी को नोट करके रखते हैं और वो इसी सिलसिले में बात करने के लिए सदानंद के पास भी जाते हैं। दरअसल वो ये जानना चाहते हैं कि कोई ऐसी बात तो नहीं है जो सदानंद को तो याद है पर मैं भूल चुका हूँ। और जब इन्वेस्टिगेशन के बाद भी वो कोई भी नतीजे में पहुंच नहीं पाते हैं, तब वो थक हार के सब कुछ जला देते हैं। पर बाद में जब वो सब कुछ भूल जाते हैं, वो वापस खुद के ऊपर शक करने लगते हैं और फिर से इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देते हैं और ये एक लूप में चलता रहता है। पिछले तीन सालों से पता नहीं ये चीज कितनी बार रिपीट हो चुकी है। तभी अपर्णा कहती है, ऐसा भी तो हो सकता है ना कि पापा ने इस केस को सॉल्व कर दिया हो, पर वो नहीं चाहते हैं कि इस सच्चाई के बारे में किसी को पता चले, इसीलिए वो सब कुछ जला देते हैं और बाद में वो सब कुछ भूल जाते हैं। फिर अपर्णा आधी जली हुई अस्पताल के एक रिपोर्ट को देखती है। दरअसल ये रिपोर्ट कार्ड अजय की पत्नी की है। दोस्तों, आपको याद होगा हमने एक बार अप्पू पिलाई को अस्पताल में देखा था। दरअसल वो इसी रिपोर्ट को लाने के लिए अस्पताल गए थे। फिर अपर्णा अजय से कहती है कि तुमने मुझे कहा था 2021 मार्च 19 को अभिलाष गायब हुआ था, पर सभी न्यूज़पेपर और पुलिस के रिपोर्ट के अनुसार अभिलाष 20 तारीख रात को गायब हुआ था। आखिर ये दोनों डेट अलग-अलग क्यों हैं? क्या अभी भी ऐसी कोई बात है जिसके बारे में मुझे पता नहीं है? तो यहाँ पे आता है एक बहुत ही बड़ा ट्विस्ट और हम एक फ्लैशबैक देखते हैं। 20 मार्च की रात को अजय जब काम से वापस घर आता है तो वो देखता है अभिलाष की लाश जमीन पे पड़ा हुआ होता है। अजय ये देख के शौक हो जाता है। वो सबसे पहले अभिलाष के पास जाता है और रोने लगता है। फिर जब वो उसकी पत्नी से इसके बारे में पूछता है तो वो बताती है, अभिलाष को कहीं से एक गन मिल गया था, मैं बस उससे ये गन छीन रही थी, पर उसी छीना झपटी में गोली चल जाती है और अभिलाष मर जाता है। फिर अजय की पत्नी जोर जोर से रोने लगती है। तभी अजय के पापा घर आ जाते हैं। दरअसल इस हादसे के टाइम वो घर पे नहीं थे। अजय नहीं चाहता है कि उसके पापा को इसके बारे में कुछ पता चले, तो वो रूम से बाहर आ जाता है और पापा के साथ बात करने लगता है। फिर थोड़ी देर बाद अजय के पापा वापस कुछ काम से बाहर चले जाते हैं। फिर अजय जब वापस अपने कमरे में आता है तो वो देखता है उसकी पत्नी बहुत सारे पेन किलर की दवाई को खा के बेहोश हो चुकी है। फिर वो इस कमरे को बंद करके अपनी पत्नी को लेके जल्दबाजी में नजदीकी अस्पताल के लिए निकल जाता है।
फिर वो टाइम पे अस्पताल पहुंच जाता है और डॉक्टर अजय की पत्नी को बचा लेते हैं। फिर डॉक्टर को पता चलता है कि ये एक कैंसर पेशेंट है। फिर डॉक्टर अजय से कहते हैं, मुझे आपकी पत्नी के सभी मेडिकल रिपोर्ट्स को देखना है। सभी रिपोर्ट्स को देखने के बाद मैं उसी हिसाब से इन्हें मेडिसिन प्रेस्क्राइब करूंगी। फिर अजय रिपोर्ट्स लाने के लिए वापस घर आ जाता है। फिर वो जैसे ही अपने कमरे की दरवाजे को खोलता है तो वो देखता है कमरा बिल्कुल चकाचक है। यहाँ पे थोड़ी देर पहले जो अभिलाष की लाश पड़ा हुआ था वो गायब हो चुका होता है। ये देख के अजय शौक हो जाता है। दरअसल ये काम अभिलाष के पापा का था और दुख की बात यह है वो फिर से सब कुछ भूल चुके हैं, यानी कि वो अभी खुद भूल चुके हैं कि उन्होंने लाश के साथ क्या किया। वो तो ये भी भूल चुके होंगे कि अभिलाष के साथ क्या हुआ था, अभिलाष जिंदा है या फिर मर चुका है। अजय अपने पापा से कुछ नहीं कहता है, बस चुपचाप खड़े होके रो रहा होता है, क्योंकि उसे पता था कि शायद वो कभी भी अपने बेटे को दोबारा नहीं देख पाएगा। फिर हम देखते हैं धीरे धीरे अजय की पत्नी की हालत और खराब हो जाती है। तो एक दिन अजय के पापा कुछ पेपर्स जला रहे होते हैं, तभी वहां पे अजय आ जाता है। फिर अजय के पापा कहते हैं, मुझे खुद के ऊपर शक था, इसीलिए मैंने इसके ऊपर डिटेल में इन्वेस्टिगेशन किया। मैंने देखा मेरे अलमारी से दो बुलेट मिसिंग है। एक बुलेट के बारे में तो मुझे सदानंद से पता चल गया, पर वो दूसरी बुलेट कहाँ गई मुझे उसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला है। और हाँ, मुझे ये भी पता चल गया है कि तू बहू के साथ 19 मार्च को कैंसर अस्पताल गया था और अभिलाष 20 को गायब हुआ था। पर तूने मुझे कहा था कि तू जिस दिन बहू के साथ कैंसर अस्पताल गया था अभिलाष उसी दिन गायब हुआ था, पर यहाँ पे तो एक दिन का फर्क है। पता नहीं तूने मुझसे झूठ क्यों कहा। खैर जाने दो, अभी बहू की हालत बहुत खराब है। अभिलाष के गायब के पीछे जो भी सच्चाई है वो अभी किसी काम का नहीं है। अगर वो सामने आ जाएगा तो हमें तकलीफ के सिवा और कुछ नहीं मिलेगा। दरअसल दोस्तों, अजय के पापा को सच पता चल गया था कि अभिलाष के साथ क्या हुआ है, पर वो उस सच्चाई को दुनिया के सामने नहीं लाते हैं, वो उसे राज ही रहने देते हैं। फिर हम वापस प्रेजेंट में देखते हैं, अजय से ये सब सुन के अपर्णा शौक हो जाती है। फिर अगले दिन हम देखते हैं हर बार की तरह अप्पू पिल्लाई फिर से अपना इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देता है और वो वापस सदानंद से मिलने जाता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाता है। अंत तक हमें ये पता नहीं चलता है कि अभिलाष की लाश को उन्होंने कहाँ पे दफनाया है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और comment करके भी बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आप आगे भी ऐसे वीडियो और देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का दबा के नोटिफिकेशन को ऑल पे रखना, ताकि मैं नेक्स्ट जब भी वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
और आप मेरा एक भी वीडियो मिस नहीं करोगे। तो चलो यार, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं कोई दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।